हेलो साथियों, मैं Mahendra Pratap YCT book official पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैंने आप लोगों के लिए इतिहास के महत्वपूर्ण विषय, महत्वपूर्ण टॉपिक प्रागैतिहासिक संस्कृतियों की विशेषताओं पर मैंने दो सीरीज आपको दिया। आज तीसरा सीरीज है, यानी सेट नंबर थ्री, जिसमें कि सुपर थर्टी क्वेश्चंस आपको कराए गए और आज भी सुपर थर्टी क्वेश्चंस कराए जाएंगे। ये सुपर थर्टी क्वेश्चंस व्याख्या सहित हल उपलब्ध कराए जाएंगे, जो कि स्टेट पीसीएस हो गए, पीजीटी हो गए, हायर हो गए, नेट जेआरएफ के एग्जाम्स हो गए, एलटी ग्रेड के एग्जाम्स हो गए, वह अन्य कंपटीशन के एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं super thirty questions set number three, जिसमें किस प्रागैतिहासिक स्थल से भारत की प्राचीनतम झोपड़ियों के प्रमाण मिले हुए हैं। प्रश्न नंबर वन है, किस प्रागैतिहासिक स्थल से भारत की प्राचीनतम झोपड़ियों के प्रमाण मिले हैं? ऑप्शन ए है, option A Chirki Newasa, option B Didwana, option C Husangi, option D Paisara. इन चारों ऑप्शनों में से ये बताना है कि झोपड़ियों के प्राचीनतम साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त हुए हैं। तो झोपड़ियों के प्राचीनतम साक्ष्य आपको पैसरा से प्राप्त हुए हैं। कहां से प्राप्त हुए हैं? पैसरा से। पैसरा कहां पड़ता है? पैसरा आपको मिलेगा <clears throat> बिहार राज्य में। पैसरा कहां मिलेगा? पैसरा मिलेगा बिहार में। इसकी व्याख्या देखते हैं। पैसरा बिहार में प्राचीनतम झोपड़ियों के साक्ष्य मिले हैं। पैसरा पाषाण युग का महत्वपूर्ण एक स्थल है। इसकी खोज विदुला जायसवाल ने उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में किया था, जहां पर झोपड़ियों के साक्ष्य मिले हुए हैं। और इसके साथ ही साथ राजस्थान के बाघौर में भी झोपड़ी और खड़ंजों के साक्ष्य मिले हैं, ठीक। और इसमें बड़ी सामुदायिक भट्टी और झोपड़ी के फर्श और कच्चे और पक्के रास्ते, जिसको हम खड़ंजा बोल सकते हैं, तो कच्चे और पक्के रास्ते भी प्राप्त हुए हैं। तो झोपड़ी, झोपड़ी में रहने का साक्ष्य, प्राचीनतम साक्ष्य पैसरा नामक स्थल से खोजा गया है। इसकी खोज विदुला जायसवाल ने उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में की थी और ये बताया कि प्राचीनतम साक्ष्य है जहां पर मानव झोपड़ियां बना करके रहता था। आइए देखते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, मध्य पाषाण युग के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन करें। कूट दिया गया है, कूट वाले प्रश्न अक्सर एग्जाम में कूट वाले प्रश्न आते हैं और वह कूट वाले प्रश्न आपको कंफ्यूज कर देते हैं। तो हम देखेंगे इसमें कूट क्या लिखा है कि सामान्य लघु पाषाणिक औजार, सामान्य लघु पाषाणिक औजार, सामान्य लघु पाषाणिक औजार बाघोर, लंघनाज तथा भीमबेटका के कुछ महत्वपूर्ण स्थल हैं। मीन्स एक तरफ आपको सूची फर्स्ट दी गई है और दूसरी तरफ सूची सेकंड। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है और सही कूट का पता लगाना है। तो इसमें सही कूट के बारे में अगर देखें तो नंबर वन इसमें है लघु पाषाणिक औजार पाए गए हैं। लघु पाषाणिक औजार किस स्थल से पाए गए हैं? तो लघु पाषाणिक औजार, लघु पाषाणिक औजार, लघु पाषाणिक, लघु पाषाणिक औजार, लघु पाषाणिक औजार किस स्थल से मिले हैं? दूसरा दिखा, अभी बता रहे हैं, दूसरा देखेंगे इसमें, दूसरा लिखा गया है इसमें बाघोर, लंघनाज तथा भीमबेटका कुछ महत्वपूर्ण स्थल हैं। दूसरा लिखा गया है बाघोर लंघनाज, बाघोर लंघनाज, लंघनाज भीमबेटका, भीम बेटका, भीमबेटका, ठीक है, भीमबेटका के बारे में पूछा है। तीसरा इसमें है जंगली तथा पालतू पशुओं की हड्डियां, जंगली तथा पालतू पशु, जंगली तथा पालतू पशु, पालतू पशु की हड्डियां, पालतू पशु की हड्डियां, पालतू पशु की हड्डियां। और चौथा पॉइंट है इस काल के शैल चित्र उपलब्ध हैं। शैल चित्र क्या? शैल चित्र मीन्स चट्टानों पर शैल चित्र, शैल चित्र, शैल चित्र। अब इसमें दिखाना है कि मध्य पाषाण युग में इन चारों में से कौन-कौन सी विशेषताएं मध्य पाषाण युग में पाई जाती थी। तो कौन-कौन सी विशेषताएं मध्य पाषाण युग में पाई जाती थी? तो चार ऑप्शन है, लघु पाषाणिक औजार, बाघोर, लंघनाज, भीमबेटका, जंगली तथा पालतू पशु की हड्डियां, शैल चित्र। ये मध्य पाषाण काल में पाई जाने वाली विशेषताओं को पहचानना है, आइडेंटिफाई करना है और कूट से, कूट के द्वारा इसका सही उत्तर देना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर आपको मिलेगा, <clears throat> इसका सही उत्तर है नंबर वन लघु पाषाणिक औजार। लघु पाषाणिक औजार ये मध्य पाषाण काल में पाए जाते थे। मध्य पाषाण काल में माइक्रोलिथ मीन्स सूक्ष्म किस्म के औजार या लघु किस्म के औजार पाए गए थे। तो ये हमारा नंबर वन सही हो जाएगा। नंबर टू है बाघोर, लंघनाज और भीमबेटका। ये तीन साइट हैं, तीन साइट हैं, बाघोर, लंघनाज और भीमबेटका। ये भी मध्य पाषाण काल से संबंधित है। ये दूसरी विशेषताएं भी सही है। तीसरा है जंगली तथा पालतू पशु की हड्डियां। यस, मध्य पाषाण काल में जंगली और पालतू पशु की हड्डियां भी विभिन्न स्थलों से प्राप्त की गई हैं। चौथा ऑप्शन है इसमें पॉइंट है शैल चित्र। यस, इसमें भीमबेटका आया हुआ है, तो भीमबेटका में शैल चित्र के साक्ष्य मिले हुए हैं। इस प्रकार से हमारे चारों ऑप्शन, चारों point number one two three four, ये चारों मध्य पाषाण काल से संबंधित है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए। सही उत्तर क्या हो जाएगा? A. One two three four means चारों विशेषताएं मध्य पाषाण काल से संबंधित हैं। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ये चारों विशेषताएं मध्य पाषाण काल से संबंधित हैं। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पर एक तरफ सूची फर्स्ट, एक तरफ सूची सेकंड दी गई है, मीन्स काल दिए गए हैं जो पाषाण काल है, विभिन्न पाषाण काल, विभिन्न पाषाण काल के साथ साथ यहाँ पर कुछ विशेषताएं दी गई हैं कि किस पाषाण काल में कौन सी गतिविधियां होती थी। तो इसमें बताना है कि कौन सा युग्म सही नहीं है। तीन युग्म सही होंगे, एक युग्म इसमें से सही नहीं है। मीन्स प्रश्नों को पहले से हम ध्यान से पढ़ेंगे और व्याख्या सहित इसका हल देखेंगे। तो आपके एग्जाम में क्या होगा कि आप लोग प्रश्न को पढ़ते हैं, फिर ऑप्शन को पढ़ते हैं, तो जब सावधानी बरतेंगे प्रश्नों को पढ़ते समय, ऑप्शन को देखते समय, तो आपके काफी ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे कि हमें इसमें करना क्या है, पूछ क्या जा, पूछा क्या जा रहा है। तो इस तरीके से हम प्रश्नों को हल करने में काफी हमें मदद मिलेगी। तो देखते हैं निम्न पुरापाषाण काल। निम्न पुरापाषाण काल की बात बताई जा रही है। निम्न पुरापाषाण काल में शिकार और खाद्य संग्रहण की विशेषताएं। दूसरा ऑप्शन है इसमें उच्च पुरापाषाण काल में शिकार, खाद्य संग्रहण। मध्य पाषाण काल में बात करें तो शिकार, खाद्य संग्रहण। नव पाषाण काल में बात करें तो खाद्य उत्पादन। ठीक है, देखिए इसमें नंबर वन, निम्न पुरापाषाण काल में मानव शिकार करता था, खाद्य संग्रहण भी करता था। यस, ये सही है कि शिकार भी करता था और खाद्य संग्रहण मीन्स फूड गैदरिंग भी करता था। ऑप्शन बी है उच्च पुरापाषाण काल। उच्च पुरापाषाण काल में शिकार और खाद्य संग्रहण, यस, खाद्य संग्रहण और शिकार, ये दोनों गतिविधियां उच्च पुरापाषाण काल में भी थी। ऑप्शन सी है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में लिखा है शिकार और खाद्य संग्रहण। नहीं, खाद्य संग्रहण के साथ साथ इसमें पशुपालन भी होने लगा था। मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में पशुपालन की भी शुरुआत हो चुकी थी। ठीक, और नवपाषाण काल में खाद्य उत्पादन, यस, खाद्य उत्पादन की प्रक्रिया नवपाषाण काल में शुरू हो गई थी। मानव खाद्य उत्पादन की भूमिका में आ गया था, अब खेती करना सीख गया था।
और अन्य थी, पशुपालन भी करना सीख गया था और अपना आवास बनाना भी सीख गया था। लेकिन इसमें ये ऑप्शन क्या, ये तीन ऑप्शन ए बी डी ये तीनों सही हैं और मध्य पाषाण काल ये ऑप्शन आपका अलग है, अलग है तो यही हमारा उत्तर होगा। ठीक है, यही हमारा क्या होगा, उत्तर होगा। प्रश्न क्या है, कौन सा युग्म सही नहीं है? तो तीन युग्म सही हैं, ए बी डी ये सही युग्म है और ऑप्शन सी सही युग्म नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से हम प्रश्नों को हल करेंगे। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विंध्य क्षेत्र में स्थित नवपाषाण युगीन स्थल कौन सा है? मध्य निम्न में से विंध्य क्षेत्र में, किस क्षेत्र में? विंध्य क्षेत्र में कौन सा पाषाणिक स्थल पाया गया है? तो विंध्य क्षेत्र में कौन से स्थल पाए गए हैं? ऑप्शन ए है इसमें Mahagara, option B Chirand, option C Bangarh, option D Khunti. किस क्षेत्र में, किस विंध्य क्षेत्र में कौन से प्राचीन स्थल प्राप्त किए गए हैं? तो सही उत्तर का पता लगाना है। इसका सही उत्तर होगा महागड़ा। महागड़ा विंध्य क्षेत्र में एक पूरा नवपाषाणिक स्थल पाया गया है कि विंध्य क्षेत्र, मैंने बताया था कि विंध्य विंध्य क्षेत्र ये विंध्याचल और ये प्रयाग के आसपास की जो पहाड़ियां हैं और टोंस नदी है और बेलन घाटी जिसको हम बोलते हैं, सोनभद्र, मिर्जापुर और प्रयाग के आसपास के जो क्षेत्र हैं, इस परिक्षेत्र में विंध्य पर्वत पाया गया। इस विंध्य पर्वत क्षेत्र में नवपाषाणिक स्थल भी पाए गए हैं। कई नवपाषाणिक स्थल में एक है महागड़ा। महागड़ा से <clears throat> महागड़ा से आप देखेंगे तो महागड़ा में इसमें महागड़ा में देखेंगे नवपाषाण युगिक स्थल जो विंध्य क्षेत्र में स्थित है, यह यमुना नदी के किनारे इलाहाबाद शहर से दक्षिण में, इलाहाबाद शहर के दक्षिणी हिस्से में लगभग 70 किलोमीटर दूर स्थित है। विदित है कि इसकी खोज उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में और फिर उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन ईस्वी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जी आर शर्मा ने किया था। नवपाषाणिक स्थल है जो महागड़ा है और ये इलाहाबाद से लगभग 70 किलोमीटर दूर दक्षिण में ये पाया गया है और इसकी खोज इलाहाबाद विश्वविद्यालय के पुरातत्व और प्रोफेसर जी आर शर्मा ने किया था। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हड़प्पी स्थलों से नगर योजना के अंतर्गत गढ़ी गढ़ी, नगर का मध्य भाग, बाहरी भाग प्राप्त हुए हैं। इसमें दिया गया है कि हड़प्पीय स्थलों से नगर योजना के अंतर्गत ऐसा माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। कई ऐसे नगर प्राप्त हुए हैं, मीन्स नगरों में जो जो चीजें पाई जाती हैं उसके साक्ष्य मिले हुए हैं। तो इससे ये पता चलता है कि ये नगरीय सभ्यता थी और नगरीय जीवन बिताया करते थे। तो इसमें देखा गया है कि गढ़ी, गढ़ी का मतलब जहां पर दुर्ग या किले किस्म के, अ, मकान या भवन बने होते थे, और नगर का मध्य भाग और नगर का बाहरी भाग, अर्थात इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि कौन सा स्थल, कौन सा हड़प्पी स्थल जिस तीन भागों में बटा हुआ है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए है कुड़ाल, ऑप्शन बी है लोथल, ऑप्शन सी है रंगपुर और ऑप्शन डी है धौलावीरा। तो इसमें आपको मिलेगा, इसमें धौलावीरा मिलेगा। क्या मिलेगा? धौलावीरा। इसलिए हमारा ऑप्शन क्या होगा? केवल फोर। धौलावीरा जो गुजरात के कच्छ जिले में पाया गया है, कच्छ परिक्षेत्र में, और यहाँ से धौलावीरा साक्ष्य में और स्टेडियम भी मिला हुआ है और जलाशय के भी साक्ष्य मिले हुए हैं, और नगर तीन भागों में बटा हुआ है जिसको हम बोलते हैं गढ़ी। गढ़ी का मतलब दुर्ग वाला क्षेत्र और नगर का मध्य भाग और नगर का बाहरी भाग, ये तीन भागों में बटा हुआ है। बाकी और भी स्थल हैं जो कि दो भागों में बटे हुए हैं, एक उच्च स्थानों पर बसे हुए शहर, एक निम्न स्थानों पर बसे हुए शहर। ठीक है, तो लेकिन धौलावीरा एकमात्र ऐसा स्थल है जहां पर नगरों को तीन भागों में बांटा गया है। नगरों में, नगरों को तीन भागों में बा-, बांटे जाने के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? केवल धौलावीरा। धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में पड़ता है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची फर्स्ट है पूरा पाषाण काल। पूरा, इसमें दो प्रकार की सूचियां दी गई हैं। इसमें लिखा गया है कि पूरा पाषाण काल, क्या लिखा गया है? पूरा सूची फर्स्ट और सेकंड दी गई है। इसमें लिखा गया है पूरा पाषाण काल, पूरा पाषाण काल। आप, अ, सूची दूसरे में दिया गया है मध्य पाषाण काल, मध्य, मध्य पाषाण काल। तीसरा इसमें लिखा गया नव पाषाण काल, नव पाषाण काल। और चौथा है उच्च पुरा पाषाण, उच्च पुरा पाषाण।
इन चारों में से किन किन क्षेत्रों से क्या क्या प्राप्त हुआ है, तो इसका हम सही उत्तर बताएंगे आपको। पूरा पाषाण काल, ये लिखा गया है पूरा पाषाण काल से कौन सी चीजें पाए गए हैं, और मध्य पाषाण काल से कौन सी चीजें पाई गई हैं, और नव पाषाण काल से कौन सी चीजें पाई गई हैं, और इसमें लिखा गया उच्च पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल से कौन कौन सी चीजें पाई गई हैं। तो <clears throat> इसमें हम देखेंगे कि चार चीजें दी गई हैं। नंबर वन, घिसे पाषाण उपकरण और शैल चित्र और चिप्पड़ पाषाण उपकरण और लघु पाषाण। अब इसको देखेंगे, लघु पाषाण को हम देखते हैं मध्य पाषाण काल में हम लिख सकते हैं। किसमें लिख सकते हैं? मध्य पाषाण काल में, जो माइक्रोलिथिक बोला जाता है, तो लघु पाषाण के जो उपकरण पाए गए हैं ये मध्य पाषाण काल में पाए गए हैं, ठीक है। और इसमें पूरा पाषाण काल की बात करें तो पूरा पाषाण काल में देखेंगे तो पूरा पाषाण काल में चिप्पड़ पाषाण उपकरण पाए गए थे। कौन से? चिप्पड़, चिप्पड़ पाषाण उपकरण, चिप्पड़ पाषाण उपकरण। चिप्पड़ पाषाण उपकरण का मतलब होता है कि रफली, ऐसे टूल्स हैं जो रफली हैं, यानी कि बहुत ज्यादा शार्प नहीं है, बहुत ज्यादा पॉलिश्ड नहीं है, तो उनको हम चिप्पड़ पाषाण उपकरण कहते हैं। उसके बाद <clears throat> आपको दिया गया है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में इसमें लघु पाषाण उपकरण बताए गए हैं, ठीक है। नव पाषाण काल की बात करें तो नव पाषाण काल में, नव पाषाण काल में लघु उपकरण के साथ साथ शैल चित्र भी मिले हुए हैं। क्या मिले हुए हैं? शैल चित्र, शैल चित्र भी मिले हुए हैं। और शैल चित्र अगर देखा जाए तो मध्य पाषाण काल के अंतिम दौर में भी प्राप्त हुए हैं, ओके। और फिर उसके बाद घिसे पा, पाषाण उपकरण यानी पॉलिश्ड वाले, पॉलिश्ड वाले जो उपकरण प्राप्त हुए हैं ये नौ, एक मिनट, इसमें हम आपको इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, इसमें हम आपको इसी में से समझा देते हैं क्योंकि इसमें लिखेंगे तो एक बार उसमें रहेगा और फिर इसमें रहेगा, तो आप इसी में समझ लीजिएगा। इसमें तीन चीजें बताई गई हैं। नंबर वन इसमें दिया गया है पूरा पाषाण काल, नंबर टू लिखा गया है मध्य पाषाण काल, नंबर थ्री लिखा गया है नव पाषाण काल, फिर उसके बाद लिखा गया है चौथे में लिखा गया है उच्च पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल, ओके। अब इसकी विशेषताएं, अब इसकी विशेषताएं आप समझेंगे तो इसकी विशेषताओं में देखेंगे, इसकी विशेषताएं देखेंगे तो सबसे पहले ये मिलेगा कि पूरा पाषाण काल में क्या-क्या पाए गए थे। चिप्पड़ पाषाण उपकरण क्या पाए गए थे? चिप्पड़, चिप्पड़ पाषाण उपकरण जो रफली होते थे, जो कि बहुत ज्यादा भद्दे किस्म के होते थे, पॉलिश्ड और शार्प नहीं होते थे, ठीक है। मध्य पाषाण काल की बात करें तो मध्य पाषाण काल में लघु लघु किस्म के, क्या? लघु किस्म के औजार मिले हैं जिसको माइक्रोलिथ बोलते हैं, लघु उपकरण पाए गए हैं। और नवपाषाण काल की बात करें तो नवपाषाण काल में घिसे पाषाण उपकरण मिले गए हैं। नवपाषाण काल में क्या मिले? घिसे। घिसे का मतलब है पॉलिश्ड, घिसे उपकरण, इसको हम बोल सकते हैं घिसे उपकरण यानी पॉलिश्ड वाले उपकरण मिले हुए हैं। और फिर एक बचता है उच्च पुरापाषाण काल में, इसमें शैल चित्र मिले हुए हैं। क्या मिले हुए हैं? शैल चित्र। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए को। ए को हमें नंबर वन को किसमें रखना है? नंबर वन को ए को हमें क्या रखना है? ए बी सी और डी, चार दिए गए हैं इसमें, ठीक है। ए बी सी डी इसका हम कूट बनाएंगे तो ए बी सी डी में ए को हम किससे मिलाएंगे? ए को हम थ्री से मिला देंगे। किससे मिलाएंगे? थ्री से मिला देंगे कि पूरा पाषाण चिप्पड़ पाषाण से संबंधित है। बी को किससे मिलाएंगे हम? फोर से मिला देंगे, लघु से संबंधित है। और तीसरा नव पाषाण काल को हम किससे मिला देंगे? नव पाषाण काल को हम वन से मिला देंगे, जिसमें कि घिसे उपकरण पाए गए हैं। और नंबर डी, डी वाले को हम मिला देंगे सेकंड से। डी वाले को हम किससे मिला देंगे? सेकंड से। तो हमारा कूट इसमें से बन जाएगा सी। ऑप्शन क्या बन जाएगा? C, three four one two, three four one two, ये हमारा सही कूट बन जाएगा, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न आ, आ, आते हैं एग्जाम में, और इसमें अगर आपको एक दो तीन भी अगर आपको पता है तो आप आइडिया लगा करके भी कर, कर सकते हैं, लेकिन अगर बिल्कुल नहीं पता है तब ऐसे प्रश्न को गलत होने की संभावना रहती है। अगर देखें तो इस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में आते रहते हैं, स्पेशली विशेषताओं से संबंधित, किस काल में कौन सी विशेषताएं प्रमुखतः रही हैं। तो इस तरीके से प्रश्नों पर आप याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यूजीसी नेट थर्ड पेपर जून 2013 में पुराना क्वेश्चन है, ये उसमें आया हुआ था। अगर आप देखें, अगर आप देखें तो इस प्रकार के प्रश्न हमारे एक वेबसाइट है Y C T publication dot com, और Y C T publication dot com पर विजिट करके इस प्रकार के प्रश्नों की एक सीरीज है। अगर आप मोबाइल एंड्रॉयड पर वो प्ले स्टोर से डाउनलोड करना चाहते हैं तो Y C T exam preparation app download करके उसमें बहुत सारे इतिहास के व अन्य विषय के भी प्रश्नों की एक सीरीज है और बुक्स भी हैं, वहां से आपको ये प्राप्त हो सकते हैं, जिससे कि आपकी तैयारी बहुत, तैयारी में बहुत अच्छी मदद मिल सकती है। और आप एक रेगुलर वे में वहां पर देख भी सकते हैं और बाद में वीडियो में भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं। वीडियो भी आपके लिए, वीडियो में भी यूट्यूब चैनल के द्वारा आपको प्रोवाइड कराते जा कराते रहेंगे। लेकिन अगर प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो ये बुक से भी आप बुक और क्वेश्चन की एक बहुत सीरीज मिलेगी और जिससे कि विभिन्न प्रकार के एग्जामों में काफी मदद मिलती रहेगी। ओके, तो आप प्ले स्टोर पर जाएंगे और YCT exam preparation, YCT exam preparation या YCT publication dot com पर विजिट करके इस प्रकार के प्रश्नों की सीरीज का फायदा ले सकते हैं। ओके, देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा महापाषाण युगीन संस्कृतियों से संबंधित नहीं है? महापाषाण, महापाषाण संस्कृति से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए है चंद्रगिरी, ऑप्शन बी है ब्रह्मगिरी, ऑप्शन सी है आदि चेन्नलूरु, ऑप्शन डी है उतनूर। ये चार स्थल हैं जो महापाषाण काल संस्कृति से संबंधित नहीं है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उतनूर। उतनूर ये महापाषाण काल से संबंधित नहीं है। उतनूर, उतनूर की बात करें तो उतनूर आपको मिलेगा, उतनूर आपको मिलेगा, ये राख का टीला है और यह नवपाषाण काल से संबंधित है। उतनूर क्या है? उतनूर राख का टीला है। उतनूर की बात करें तो ये एक राख, राख का टीला, राख का टीला। यहाँ ये नवपाषाण, इसका संबंध, उतनूर का संबंध किससे है? नवपाषाण काल से संबंध है। नवपाषाण काल। उतनूर कहाँ पाया गया है? ये तमिलनाडु में पाया गया है। कहाँ पाया गया है? तमिलनाडु, साउथ इंडिया में तमिलनाडु में पाया गया है। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। उतनूर कहाँ पर है? उतनूर तमिलनाडु में है। उतनूर का संबंध किस काल से है? नवपाषाण काल से है। उतनूर में क्या प्राप्त हुआ है? राख का टीला प्राप्त हुआ है। और हमारा प्रश्न क्या है कि कौन से <clears throat> आ, निम्न में से कौन से जो, जो नौ पास महापाषाण काल की संस्कृतियों से संबंधित नहीं है, अर्थात ये तीनों महापाषाण काल की संस्कृति से संबंधित हैं। उतनूर महापाषाण काल की संस्कृति से नहीं, यह नवपाषाण काल की संस्कृति से संबंधित है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत में पुरापाषाणिक उपकरण सर्वप्रथम कहाँ मिले हैं? भारत में पुरापाषाणिक उपकरण सर्वप्रथम कहाँ मिले हुए हैं? ऑप्शन ए है Hallur, option B Kurnool, option C Pallavaram, option D Tekkalakot. ये चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। तो इन चारों ऑप्शन में आपको पता लगाना है कि ये चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है। सही क्या है? नौ भारत में पूरा पाषाणिक उपकरण सर्वप्रथम, पूरा पाषाणिक उपकरण सबसे पहले पूरा पाषाणिक उपकरण किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पल्लवरम से। कहां से? पल्लवरम, पल्लवरम से प्राप्त किए गए हैं। पल्लवरम, पल्लवरम की खोज रॉबर्ट ब्रूस फुट ने किया था, जो कि ब्रिटिश पुरातत्वविद थे। ब्रिटिश पुरातत्व, ब्रिटिश पुरातत्वविद थे Robert Bruce Foote. Robert Bruce Foote को भारतीय पुरातत्व का जनक भी कहा जाता है। कुछ स्टूडेंट इसको गलती कर देते हैं जिसमें अलेक्जेंडर कनिंघम को लगा देते हैं। अलेक्जेंडर कनिंघम नहीं, अलेक्जेंडर कनिंघम से पहले रॉबर्ट ब्रूस फुट ने पल्लवरम में, जो कि 1863 के आसपास 1863 के आसपास मद्रास के पल्लवरम में पुरापाषाणिक उपकरण की खोज निकाली थी, जिसमें देखा गया है हैंड एक्स, जो एक हस्त कुठार है, एक कुल्हाड़ी है, उसकी खोज की गई थी इन्हों, इन्होंने की थी। और इसके बाद से अलेक्जेंडर कनिंघम, जॉन मार्शल व अन्य भारतीय पुरातत्व और विदेशी पुरातत्व पुरातत्व के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेने लगते हैं और नई नई रिसर्च सामने आने लगती है। तो हमें याद रखना है पल्लवरम एक पुरापाषाणिक स्थल है और इसकी खोज ब्रिटिश पुरातत्वविद रॉबर्ट ब्रूस फुट ने किया था 1863 के आसपास। पल्लवरम कहां पर है? मद्रास के पास में है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित पुरातत्ववेत्ताओं को उनके कालक्रम के अनुसार में व्यवस्थित कीजिए। हमारे पास इसमें चार पुरातत्वविद हैं। इन चार पुरातत्वविदों को कालक्रम के अनुसार लगाना है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब यह कि कौन-कौन से पुरातत्व का कार्यकाल या रिसर्च का समय क्या रहा है, उनको कालक्रम के अनुसार लगाना है। इसमें चार पुरातत्वविद दिए गए हैं। इन चारों पुरातत्वविदों की बात करें तो इसमें है नंबर वन, नंबर वन में नंबर वन में James Fergusson, number B two में जेम्स प्रिंसेप, नंबर थ्री में अलेक्जेंडर कनिंघम और नंबर फोर में एडवर्ड थॉमस। ये चार हैं। इन चारों को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। नंबर वन में जेम्स फर्ग्यूसन, नंबर टू में जेम्स प्रिंसेप, नंबर थ्री में अलेक्जेंडर कनिंघम और नंबर फोर में एडवर्ड थॉमस, अलेक्जेंडर कनिंघम। अब देखते हैं इसमें से सही उत्तर इसका क्या होगा। ओके, सही उत्तर इनका क्या माना जाएगा? Number one, number two, number three, number four. अब इसको देखते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे पहले इसमें जेम्स प्रिंसेप किसको लेना है? सबसे नंबर वन सबसे पहले इसमें से कौन से हैं? सबसे पहले इसमें जेम्स प्रिंसेप, सबसे पहले इनको जेम्स प्रिंसेप, इनका कार्यकाल अगर देखा जाए तो 1837 जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के शिलालेखों को पढ़ने में काफी मदद की है। इन्होंने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों को हालांकि पूरी तरीके से नहीं, लेकिन पढ़ने में इसने मदद मिली है। ओके, उसके बाद आते हैं, उसके बाद हैं जेम्स फर्ग्यूसन। इसके बाद कौन है? जेम्स फर्ग्यूसन। जेम्स फर्ग्यूसन एक कलाविद थे। कलाविद का मतलब होता है कि कलाकृतियों को अध्ययन करना, कलाकृतियों को पहचानना और उस पर रिसर्च करना कि ये कलाकृतियां कब की हैं, ये कलाकृतियों में क्या-क्या विशेषताएं हैं, इन कलाकृतियों का संबंध किस काल से है। तो ये कलाविद थे जेम्स फर्ग्यूसन। आप उसके बाद आते हैं अलेक्जेंडर, उसके बाद आते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम। उसके बाद कौन है? उसके बाद आपको मिलेंगे अलेक्जेंडर नहीं, अलेक्जेंडर कनिंघम के पहले हैं एडवर्ड थॉमस। कौन है? Edward Thomas. एडवर्ड थॉमस ने भी भारत में पुरातत्व के क्षेत्र में काफी ज्यादा काम किया। इन्होंने देखा है कि भारतीय पुरातत्व में जो भी अनेक स्थल हैं उन स्थलों से इन्होंने उसके पहचान के संबंध में, उसके वस्तु, उपकरण और वस्तुएं जो प्राप्त हुई हैं उनके अध्ययन के संबंध में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उसके बाद आते हैं, सबसे लास्ट में आते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम। अलेक्जेंडर कनिंघम ने 1861 के बाद की बातें बताते हैं, तो 1861 तो नंबर वन पे कौन है? नंबर वन पे मिलेंगे आपको जेम्स प्रिंसेप। नंबर वन पे कौन है? जेम्स प्रिंसेप। नंबर टू पे कौन है? नंबर टू पे मिलेंगे आपको जेम्स फर्ग्यूसन। नंबर थ्री पर कौन मिलेंगे? एडवर्ड थॉमस। नंबर फोर पे कौन मिलेंगे? अलेक्जेंडर कनिंघम। तो हमारा two one four three, two one four three, two one four three हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ओके, तो देखते हैं फिर से एक बार समझ लेते हैं। नंबर वन पर कौन है? नंबर वन पर इसमें मिलेगा जेम्स प्रिंसेप। नंबर टू पर जेम्स फर्ग्यूसन। नंबर थ्री पर कौन इसमें है? नंबर थ्री पर एडवर्ड थॉमस। नंबर फोर पर अलेक्जेंडर कनिंघम। ये चार पुरातत्वविदों का कालानुक्रम है। ओके, अगला प्रश्न है, लेवा लेवा तकनीकी द्वारा बनाए गए फलक उपकरण निम्नांकित किस भूगर्भीय युग की विशेषता है? लेवा लेवा तकनीकी, ध्यान दीजिएगा, लेवा लेवा तकनीकी फलक उपकरण किस भूगर्भीय युग की विशेषता है? ऑप्शन ए है निम्न प्लीस्टोसीन, ऑप्शन बी है होलोसीन, ऑप्शन सी है उच्च प्लीस्टोसीन, ऑप्शन डी है मध्य प्लीस्टोसीन। इसमें सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्लीस्टोसीन। क्या होगा? मध्य प्लीस्टोसीन लेवा लेवा तकनीकी। अब इसकी व्याख्या आपको थोड़ा सा बता देते हैं, इसकी व्याख्या कैसे क्या होगी। मध्य मध्य लेवा लेवा तकनीकी मध्य पुरा पाषाण काल की विशेषता है। इसको कहा जाता है कि कार्टजॉइड पत्थर के स्थान पर जेस्पर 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 चर्ट फ्लिंट ये पत्थर प्रयुक्त किए जाने लगे थे। मध्य पाषाण काल में जेस्पर जिस मध्य पाषाण काल में देखेंगे तो आपको माइक्रोलिथ सूक्ष्म किस्म के उपकरण बनाए जाने लगे थे। उस उपकरण के उस उपकरणों में जेस्पर का नाम आता है, चर्ट का नाम आता है, फ्लिंट का नाम आता है। ये उपकरण इस इस प्रकार के पत्थरों से बनाए जाते थे। ऐसे को हम इस पत्थरों को बनाने की विधि को हम बोलते हैं लेवा लेवा तकनीकी। ये उपकरण मध्यकाल में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध रहे हैं। इसकी इसको फलक संस्कृति भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? फलक। फलक का मतलब होता है ब्लेड, ब्लेड का मतलब धारदार। इनके जो औजार बनाए जाते थे ये धारदार किस्म के होते थे और इस पर, इस पत्थरों को तोड़ करके, ये जो पत्थर होते हैं, ये बड़े बड़े पत्थर होते थे प्लीस्टोसीन, तो इन पत्थरों को तोड़ करके धारदार बनाते थे और नोकदार बनाते थे और थोड़ा पॉलिश्डदार बनाते थे और स्ट्रांग होते थे। तो ये सारी विशेषताएं पाई जाती हैं। तो लेवा लेवा तकनीकी का संबंध मध्य पुरा पाषाण काल से है और इसमें पत्थरों को ज्यादा से ज्यादा फलक नुमा बनाए जाते थे, यानी ब्लेड नुमा बनाए जाते थे, इसलिए इसको हम फलक संस्कृति भी कहते हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए, निम्न कूट का सही उत्तर का चयन कीजिए। अब इसमें चार स्थल दिए गए हैं, वो महत्वपूर्ण स्थल किस किस स्थान से प्राप्त हुए हैं। तो इसमें सबसे पहले लिखा गया है सुहागी घाट। सबसे पहले क्या लिखा गया है? सुहागी घाट। सुहागी घाट कहाँ मिला हुआ है? फिर उसके बाद है कश्मीर नवपाषाण काल से संबंधित है, बालाथल, फिर उसके बाद भीमबेटका, फिर उसके बाद बुर्ज होम। ये किन किन स्थल से, किन किन क्षेत्रों से प्राप्त किए गए हैं, इसकी व्याख्या देखेंगे तो इसमें आपको पता चलेगा। <clears throat> इसकी व्याख्या देखते हैं तो इसमें आपको पता चलेगा कि इसमें कौन कौन से स्थल किससे संबंधित हैं। सुहागी घाट, इसकी खोज ए इसकी खोज ए सी एल कार्लाइल ने की थी। ए सी एल कार्लाइल, सुहागी घाट जो मध्य प्रदेश में पड़ता है, रीवा क्षेत्र में पड़ता है, तो ये सी एल कार्लाइल ने इस स्थल की खोज की थी। बालाथल, बालाथल का संबंध आहाड़ संस्कृति से है। बालाथल, बालाथल का संबंध किससे है? आहाड़ संस्कृति से है। और भीमबेटका, भीमबेटका जो मध्य प्रदेश में है, B S Wakankar, B S Wakankar ने इसकी खोज की थी, उनका संबंध इससे है। और बुर्ज होम, बुर्ज होम का संबंध कश्मीर में है। ये नवपाषाणिक स्थल माना गया है। तो सुहागी घाट एसी कार्लाइल ने, बालाथल आहाड़ संस्कृति से संबंधित है, भीमबेटका बी एस वाकणकर से संबंधित है और बुर्ज होम कश्मीर से संबंधित है। इस तरीके से ये चारों ऑप्शनों को हमें मिलाने में काफी मदद मिल रही है। ओके, अब देखते हैं इसके बाद अगला प्रश्न क्या है। इसके बाद है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिल, मिलान कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची वाले प्रश्न बहुत ज्यादा आते हैं, आप ध्यान देंगे तो सूची वाले प्रश्न इस तरीके इस तरीके के एग्जाम अगर पीजीटी दे रहे हैं, एलटी ग्रेड दे रहे हैं, हायर का दे रहे हैं या नेट जेआरएफ का दे रहे हैं या स्टेट पीसीएस का दे रहे हैं, तो और अन्य एग्जाम आजकल तो छोटे एग्जाम्स में भी आने लगे हैं, SSC bank, railway, PET, UP triple SC, इन सब एग्जाम्स में भी कूट वाले प्रश्न आपको दो तीन प्रश्न जरूर मिल जाएंगे। और ये प्रश्न फिक्स होते हैं किन किन टॉपिक से सूची वाले प्रश्न बनने की संभावना होती है। आप पढ़ेंगे तो आपको खुद लगता होगा कि किन किन टॉपिक से सूची वाले प्रश्न बनाए जा सकते हैं और अक्सर उसी से बनते ही रहते हैं। तो इस पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। इस पर आप ध्यान देंगे तो आपके प्रश्न जरूर सही होंगे। अब देखते हैं इसमें नंबर <clears throat> सूची में देखते हैं सोन संस्कृति। सूची में देखते हैं पहले क्या लिखा गया है, सोन संस्कृति का संबंध किस काल से है। फिर उसके बाद आपको मिलेगा सोन संस्कृति को हम सोहन संस्कृति भी बोलते हैं। ओके, सोहन संस्कृति। और मध्यपुरा पाषाण इसका संबंध किससे है, नेवासा संस्कृति का संबंध किससे है, बाघोर संस्कृति का संबंध किससे है और कोल्डिहवा संस्कृति का संबंध किससे है। तो इसको हम देखेंगे तो इसमें देखेंगे तो ये जो अलग अलग संस्कृतियां हैं, सबसे पहले हम देखते हैं सोन संस्कृति। किसको देखते हैं? सोन संस्कृति। सोन संस्कृति या सोहन संस्कृति। सोहन संस्कृति का संबंध किससे है? फिर उसके बाद आता है नेवासा संस्कृति। फिर उसके बाद क्या लिखा है? नेवासा संस्कृति, नेवासा संस्कृति। फिर उसके बाद तीसरा आपको मिलेगा बागोर संस्कृति, बाघोर, बागोर संस्कृति। फिर इसके बाद है लास्ट में कोल्डिहवा संस्कृति, लास्ट में कोल्डिहवा, कोल्डिहवा संस्कृति, कोल्डिहवा संस्कृति। इन संस्कृति का संबंध किस किस काल से है? इन संस्कृति का संबंध आपको पता लगाना है कि किस किस काल से है। अब इसमें देखते हैं सबसे पहले सोन संस्कृति। सोन संस्कृति जो सोहन घाटी के क्षेत्र में प्राप्त हुआ है, विंध्याचल के क्षेत्र में, सोनभद्र वाले क्षेत्र में, क्योंकि सोनभद्र का नाम जो सोनभद्र पड़ा हुआ है वो सोन संस्कृति या सोहन संस्कृति के नाम से ही पड़ा हुआ है। तो इसमें देखेंगे सोन संस्कृति जो मिर्जापुर और ये सोनभद्र और प्रयाग के क्षेत्र में प्रयाग के क्षेत्र तक पाया जाता है। तो सोन संस्कृति का संबंध किस काल से है? तो सोन संस्कृति का संबंध इसमें आपको मिलेगा निम्न पुरा पाषाण संस्कृति से है। किससे है? निम्न पुरा पाषाण संस्कृति किसमें है? नंबर टू में है, निम्न पुरा पाषाण संस्कृति से है। ठीक है। और नेवासा संस्कृति, नेवासा संस्कृति का संबंध <clears throat> आपको मिलेगा, नेवासा संस्कृति का संबंध आपको मिलेगा इसमें मध्यपुरा पाषाण संस्कृति से। किधर से है? मध्यपुरा पाषाण संस्कृति से। ठीक है। ऑप्शन सी है बाघोर संस्कृति। बाघोर संस्कृति का संबंध आपको मिलेगा इसमें उच्च पुरा पाषाण संस्कृति से। किधर है? उच्च पुरा पाषाण संस्कृति से मिलेगा। उसके बाद लास्ट एक बचता है, लास्ट एक बचता है कोल्डिहवा संस्कृति। कोल्डिहवा संस्कृति का संबंध आपको मिलेगा नवपाषाण संस्कृति से। कहां से मिलेगा? नवपाषाण संस्कृति से। नवपाषाण संस्कृति कोल्डिहवा संस्कृति से संबंधित है। और सोन संस्कृति का संबंध किससे है? सोन संस्कृति का संबंध आपको मिलेगा निम्न पुरा पाषाण संस्कृति से। नेवासा संस्कृति का संबंध मध्य <clears throat> मध्य पुरा पाषाण काल संस्कृति से। और बाघोर संस्कृति का संबंध है इसमें उच्च पुरा पाषाण संस्कृति से। और कोल्डिहवा संस्कृति का संबंध है इसमें, कोल्डिहवा संस्कृति का संबंध इसमें है आ, नवपाषाण संस्कृति से। ओके, तो इन चारों ऑप्शन है two one four three, two one four three, इसमें देखना है two one four three option number D से संबंधित है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ताम्र ताम्रस ताम्रास्म मीन्स जहां तांबे के अवशेष मिले हुए हैं, ताम्रास्मकालीन स्थल के तांबे के प्रयोग का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, किंतु प्रस्तर उपकरण प्राप्त नहीं हुए हैं। यानी तांबे को ज्यादा प्राप्त, तांबे की प्राप्ति ज्यादा हुई है और पत्थर की प्राप्ति कम हुई है या नहीं हुई है। तो इसमें बताना है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए में क्या है? Ahar, option B Gulund, option C Kayatha, option D Nawada Toli. किन क्षेत्रों से तांबे का साक्ष्य ज्यादा से ज्यादा मिला हुआ है? तो आहाड़ संस्कृति, किस संस्कृति से? आहाड़ संस्कृति से तांबे का साक्ष्य ज्यादा मिला हुआ है। इसमें देखते हैं आहाड़ संस्कृति ताम्बवती, किसको? आहाड़ संस्कृति को ताम्बवती के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? ताम्बवती। ताम्बवती का मतलब होता है तांबे वाली जगह, ऐसे जगह जहां पर तांबे को ज्यादा प्राप्ति, प्राप्ति हुई है। पत्थर की जगह पर तांबे का प्रयोग या औजार मिले हुए हैं। पत्थर की जगह पर अब किसके औजार मिले? तांबे के औजार। और यह और लाल और काले मृदभांड भी मिले हुए हैं, जिनको सफेद रैजिक चित्रों से सजाया गया है। तो ऐसे संस्कृति जो आहाड़ संस्कृति है, तो यह संस्कृति का संबंध किससे है? तांबे से संबंधित है। किससे संबंधित है? तांबे से संबंधित है, जिसका प्राचीन नाम है ताम्बवती। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किस क्षेत्र के उत्खनन से पता चलता है कि यहाँ नवपाषाण कालीन मानव जमीन में गड्ढा खोद कर रहता था? जमीन में गड्ढा खोद कर रहता था, किस स्थल से प्राप्त हुआ है? कर्नाटक में, आसाम में, कश्मीर में, मध्य प्रदेश में। ये बहुत सरल प्रश्न है, इसको मैंने इसके पहले वाले में आप देखेंगे तो इनडायरेक्ट ये प्रश्न आ चुका है। तो इसमें देखेंगे कश्मीर, कश्मीर में गड्ढा खोद कर रहता था। कश्मीर में किस जगह पर? बुर्ज होम। कहां पर? बुर्ज होम। बुर्ज होम नामक स्थल पर गुफकराल जो जगह पाई गई कश्मीर में, ये दो प्रमुख स्थल हैं, नवपाषाणिक स्थल पाए गए हैं। तो इन स्थलों से मानव जमीन में गड्ढा खोद करके रहता था। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 2001 में कहां पर एक अस्मीकृत मानव शिशु कपाल प्राप्त हुआ है? 2001 में कहां पर, ध्यान देना, कहां पर अस्मीकृत मानव शिशु कपाल, अस्मीकृत मतलब होता है भस्मीकृत, जहां पर भस्म यानी कि राख के राख टाइप का हो, एकदम वो जीवाश्म एकदम पूरा राख जैसा हो गया हो, तो वहां पर किस पर, वह किस स्थान पर प्राप्त हुआ है? तो भीमबेटका, दमदमा, हथनौरा, ओदई। ओदई को हम इसको हम ओड़ई बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? ओड़ई। ओड़ई कहाँ पर है? कल मैंने आपको बताया था ओड़ई मिलेगा आपको केरल में। कहाँ पर है? केरल में। ओड़ई केरल में है, केरल में, इसलिए हमारा ऑप्शन क्या सही हो जाएगा? ओड़ई। ओड़ई जो है 2001 में मानव शिशु अस्मीकृत कपाल प्राप्त किया गया है। पी राजेंद्र ने केरल विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, उन्होंने इसकी खोज की थी। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित किस स्थल से लघु पाषाणिक संदर्भ में एक हाथी दांत का लटकन प्राप्त हुआ है? हाथी दांत का लटकन, हाथी दांत का लटकन का मतलब कि हाथी दांत का जबड़ा, हाथी का जो निचला वाला हिस्सा होता है वो किस स्थल से प्राप्त हुए हैं? बाघोर, दमदमा, महादहा और सनाय नाहर राय। तो यह किस क्षेत्र से प्राप्त हुआ है? यह दमदमा से प्राप्त हुआ है। कहाँ पे? दमदमा। दमदमा प्रयाग प्रतापगढ़ की एक महत्वपूर्ण साइट है, वहां से यह प्राप्त हुआ है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा युगीन नहीं है? निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा युगीन नहीं है? तीन ऑप्शन इसमें हड़प्पा से संबंधित हैं, एक ऑप्शन हड़प्पा से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए है पादरी, ऑप्शन ए है Padri, option B Kuntasi, option C Bhirrana, option D Jakhera. तो इसमें आपको जखेड़ा, जखेड़ा क्या है? सिंधु सभ्यता से संबंधित नहीं है, अर्थात हड़प्पा युगीन स्थल नहीं है। ये तीनों हड़प्पा युगीन स्थल हैं, लेकिन जखेड़ा हड़प्पा युगीन स्थल नहीं है। अब इसमें देखते हैं जखेड़ा को छोड़ करके पादरी, भिर्राना, कुंतसी ये हड़प्पा युगीन स्थल हैं। ये कौन सा हड़प्पा युगीन स्थल हैं? हड़प्पा सभ्यता व सिंधु सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता व सिंधु सभ्यता जिसकी तिथि का निर्धारण तेईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ तेईस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व के आसपास किया गया है। यह जखेड़ा स्थल मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश के एटा जिले में, उत्तर प्रदेश के एटा, उत्तर प्रदेश के एटा, एटा कासगंज आप जानते होंगे, तो एटा कासगंज जिले में उत्तर प्रदेश के जखेड़ा नामक एक स्थल मिला है जो कि सिंधु सभ्यता से संबंधित नहीं है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा होगा, अगला प्रश्न है, झूकर संस्कृति निम्न में से किस स्थल पर प्राप्त हुई है? कहा जाता है कि हड़प्पा के पतन के बाद, सिंधु सभ्यता के पतन के बाद कई संस्कृतियां हुई, जिसमें आहाड़ संस्कृति, कायथा संस्कृति, झूकर संस्कृति, झाकर संस्कृति, ये कई इस प्रकार की कई संस्कृतियां पाई गई। मालवा संस्कृति, जोरवे संस्कृति, तो ये अलग अलग जो छोटी छोटी साइट्स मिली हुई हैं, अलग अलग संस्कृतियां हैं, एक कल्चरल लाइफ स्टाइल दिखाई जाती है, तो ये किससे संबंधित रही हैं? तो झूकर संस्कृति का संबंध, झूकर संस्कृति कहां पर पाई गई है? अंजीरा, चन्हूदड़ो, कुल्ली, राना घुंडई। तो इसका सही ऑप्शन होगा, इसका सही ऑप्शन होगा चन्हूदड़ो। कहाँ होगा? चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो हड़प्पा का एक प्रमुख स्थल माना गया है। और चन्हूदड़ो में आपको बताना है कि चन्हूदड़ो में हड़प्पा काल के कौन से साक्ष्य प्राप्त किए गए हैं। हड़प्पा काल में चन्हूदड़ो से कौन से साक्ष्य प्राप्त किए गए हैं, ये एक महत्वपूर्ण साइट है, इसको बताना है। आ, इसमें एक और बता दूं, थोड़ा सा हिंट कर दूं आपको, ठीक। इसमें दो जानवर हैं, आपस में दौड़ रहे हैं और उनके निशान मिले हुए हैं। वो कौन से दो निशान हैं, जो कौन से दो जानवर हैं जो कि चन्हूदड़ों से प्राप्त किए गए हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे इसका सही उत्तर क्या होगा। तो झूकर संस्कृति का संबंध किससे है? चन्हूदड़ों से है। ओके, आगे देखिए, हथनौरा का मानव मानव जीवाश्म कहां पर प्राप्त हुआ है? हथनौरा का मानव जीवाश्म का संबंध किससे है? हथनौरा का मानव जीवाश्म की बात करें तो यह होमो इरेक्टस किस्म का है या होमो हैबिलस है, होमो सेपियंस है, उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो इसमें देखेंगे तो यह होमो इरेक्टस किस्म का है, जो हथनौरा नर्मदा घाटी क्षेत्र में डॉक्टर अरुण सोनकिया ने उन्नीस सौ बयासी में इसकी खोज की थी। यह किस प्रकार का मानव का जीवाश्म पाया गया है? तो इसमें होमो इरेक्टस, यह कैसा है? होमो इरेक्टस किस्म का, होमो इरेक्टस प्रकार का मानव जीवाश्म मिला हुआ है। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। समाधान प्रचलन शुरू किया गया है। समाधान प्रचलन किसके द्वारा शुरू किया गया? होमोसेपियंस द्वारा, होमो इरेक्टस द्वारा, होमो निएंडरथल द्वारा, होमो हैबिलस द्वारा। तो समाधान प्रचलन होमो निएंडरथल द्वारा शुरू किया गया। निएंडरथल मानव कहा जाता है कि निएंडरथल मानव मृतक को सम्मान दिया करते थे और दफनाने की प्रथा इन्हीं मनुष्यों के द्वारा शुरू की गई थी। फिर आगे चल करके ये दफनाने की प्रक्रिया कंटिन्यू रहती है और आज तक ये चली आ रही है कि मृतकों को सम्मान देना। तो होमो निएंडरथल मानव ये क्या करता था, मनुष्य को सम्मान पूर्वक दफनाने की प्रक्रिया प्रारंभ किया था। ओके, अब देखते हैं अगला। <clears throat> अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कहां पर सबसे ज्यादा संख्या में ताम्र संचय हुआ है? तो गुनगेरिया किस स्थल पर पाए गए हैं? गुनगेरिया। गुनगेरिया में सबसे ज्यादा ताम्र संचय प्राप्त हुआ है। यह गुनगेरिया कहां पर है? गुनगेरिया मध्य प्रदेश में है। गुनगेरिया कहां पर है? गुनगेरिया मध्य प्रदेश में पाया गया है और इसमें 424 तांबे के 424 तांबे के औजार और 120 चांदी के पतले पत्थर प्राप्त हुए हैं। और इसमें अन्य धातुओं में अगर देखा जाए चांदी और तांबा, तो सबसे ज्यादा तांबे का संचय हुआ है। तो हमारा प्रश्न क्या है, तांबे का सर्वाधिक संचय किस क्षेत्र में है? तो गुनगेरिया, जो मध्य प्रदेश से प्राप्त हुआ है। यह गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र के निकट भी पाया जाता है और इसमें ओसीपी वाले मृदभांड, जिसको हम गैरिक मृदभांड बोलते हैं, ओसीपी वाले मृदभांड भी पाए गए हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा हमारा, अगला प्रश्न है, भारत में प्राचीनतम चूल्हे का पुरातात्विक अवशेष मिला है। प्राचीनतम चूल्हे, चूल्हे का मतलब है कि जिस पर हम खाना बनाते हैं, ऐसा आकार जिस पर हम खाना बनाते हैं, तो इसमें किस स्थल से मिला है? बिलासुरग्राम से, हुसंगी से, भीमबेटका से और महागढ़ा से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर होगा बिलासुलग्राम से। बिला सुर सुरग्राम से मिला हुआ है और यहाँ पर चूल्हे के यानी कि मानव खाना पकाने की विधि को जान चुका था और ऐसे साक्ष्यों से ये पता चलता है कि मनुष्य अस्थायी जीवन के साथ साथ खाने को पका करके प्रयोग करता था। ठीक है, तो बिलासुरग्राम। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न होगा, दक्षिण एशिया में कहां पर सबसे प्राचीन गेहूं की जौ जौ की खेती का प्रमाण मिला है? किस दक्षिण एशिया में? दक्षिण एशिया में बात करें तो दक्षिण एशिया मतलब कि सेंट्रल एशिया के भारतीय क्षेत्र में अगर बात करें तो भारत क्या है, भारत दक्षिण पूर्वी एशिया के क्षेत्र में पड़ता है। तो दक्षिण एशिया में कहां पर प्राचीनतम गेहूं जौ की खेती का प्रमाण मिला है? पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, राजस्थान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बलूचिस्तान। बलूचिस्तान में एक साइट है मेहरगढ़। मेहरगढ़ में मेहरगढ़ में गेहूं के और जौ के दोनों के साक्ष्य मिले हुए हैं। गेहूं के तीन और जौ की दो प्रकार की किस्में पाई गई हैं। इन तीन और दो प्रकार की किस्मों से ये पता चलता है। और मेहरगढ़ को एक प्रश्न मैंने और बता दूं आपको, मेहरगढ़ को इसमें रोटी की टोकरी भी कहा जाता है, क्योंकि मेहर लगभग सात हजार ईसा पूर्व के आसपास, कितने सात हजार ईसा पूर्व के आसपास खेती के साक्ष्य यहाँ से पाए गए हैं। सात हजार बीसी ईसा पूर्व के आसपास खेती के साक्ष्य मेहरगढ़ से पाए गए हैं। और गेहूं और जौ के साथ साथ मसूर या अन्य अनाज भी वहां पे प्राप्त किए गए हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न हमारा होगा, अगला प्रश्न है, कहां पर भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल खोजा गया है? भारतीय उपमहाद्वीप में अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल कहां पर? सिरसुख, सिरकप, कौशाम्बी, अनुराधापुर। तो इसका सही उत्तर होगा सिरकप। सिरकप तक्षशिला वाले क्षेत्र की बात कर रहा है। सिरकप कहां पे पड़ता है? तक्षशिला। तक्षशिला का पुराना नाम सिरकप बताया जाता है और यहाँ पर अर्धवृत्ताकार पूजा स्थल मिला हुआ है इस किस्म के ऐसे। इसका मतलब ये होता है कि स्तूप टाइप का है। ये क्या होगा? स्तूप। स्तूप का जो साक्ष्य मिला हुआ है स्तूप पर या पूजा वेदिका के आकार का, तो यहाँ पर पूजा के प्राचीनतम साक्ष्य पाए गए हैं। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा, अगला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक युग में मानव कहाँ रहता था? प्रागैतिहासिक युग में मानव कहाँ रहता था? जब प्रागैतिहासिक युग की बात करूंगा तो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल और ताम्र पाषाण काल, इन चारों को एक शब्द में हम बोल सकते हैं प्रागैतिहासिक काल। ओके, जब ताम्र पाषाण काल की बात आती है तो उसका जो कार्यावधि, कालावधि होती है उसको हम कहते हैं आद्य, आद्य ऐतिहासिक काल। फिर उसके बाद जब लिखना पढ़ना मनुष्य सीख जाता है तो हम उसको ऐतिहासिक काल बोलते हैं। ठीक है, ये क्लासिफाइड करके बताया जाता है। तो प्रागैतिहासिक युग में मानव कहाँ पर रहता था? तो प्रागैतिहासिक युग का संबंध हमें पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ताम्र पाषाण काल से संबंधित है। तो इसमें कहाँ कहाँ रहता था? मचान पर, कंदरा में, झोपड़ी में या इन सभी में। तो अगर देखा जाए तो इन सभी में रहता था। मचान मतलब एक ऊंचाई पर, ऊंचाई पर बना दिया जाता था, एक लकड़ी से, लकड़ी की सहायता से ऊंचाई पर या पेड़ों की, दो पेड़ों की सहायता से एक ऊंचा स्थल बना दिया जाता था। और कंदरा, कंदरा को हम गुफा भी बोल सकते हैं। और झोपड़ी, झोपड़ी बना करके भी रहता था। अर्थात हमारा उत्तर क्या होगा? इन सभी में, मचान पर, इन सभी में, मचानों पर भी और कंदरा में भी, झोपड़ी में भी। तो हमारा उत्तर सही होगा, तीनों स्थलों पर रहता था। ओके, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, नवपाषाण काल में वह कौन सा स्थान था जहां से बड़ी संख्या में हड्डी के बने औजार एवं हथियार प्राप्त हुए हैं? नवपाषाण काल में कौन सा स्थल जहां पे हड्डी, हड्डी के औजार प्राप्त हुए हैं? कहां पे? चिराद, ऑप्शन ए है Chirand, option B Chota Nagpur, option C Chunar, option D Jhusi. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा चिराद। ऑप्शन सही ऑप्शन क्या होगा? चिराद। चिराद कहां पर पड़ता है? चिराद आपको मिलेगा बिहार राज्य में। बिहार में चिराद नामक एक स्थल है, स्थल खोजा गया है, वहां पर हड्डियों से बने औजार और हथियार प्राप्त हुए हैं। ठीक, और अगर इसकी व्याख्या देखें तो इसकी व्याख्या होगी चिराद में, चिराद की खोज, चिराद नामक स्थल की खोज उन्नीस सौ बासठ और तिरसठ में, उन्नीस सौ बासठ और तिरसठ ईस्वी में प्रोफेसर बी के सिन्हा के नेतृत्व में बिहार के चिराद नामक ग्रामीण स्थल की खुदाई से ये अवशेष प्राप्त हुआ है। कौन से अवशेष? हड्डियों के बने औजार और उपकरण, और यह हिरन के सींगों से बनाए गए हैं और साथ ही साथ हड्डियों से भी बनाए गए हैं। खुदाई में इस प्रकार के औजार, क्योंकि हिरन के जो सींग होते हैं बहुत नुकीले होते हैं, शिकार करने में मानव को बहुत आसानी रही होगी, इसलिए आ, सींगों से और हड्डी, जो बड़ी बड़ी हड्डियां होती है ये मजबूत भी होती हैं और शिकार करने में काफ़ी हेल्प होती है। तो ये मानव की एक जिज्ञासा होती है कि कौन सी वस्तुओं को हम प्रयोग करें जो हमें सहायता करे, तो सहायता करती थी ऐसी वस्तुएं, तो जिससे का जिससे उसका प्रयोग करने लगे थे और यह प्रयोग करते रहे। तो खुदाई के दौरान प्रोफेसर बी के सिन्हा ने चिरांद नामक स्थल से यह पता लगाया कि नवपाषाण काल के मानव हड्डियों के औजार भी बनाने लगे थे। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, प्राचीन पाषाण युग के निवासियों को निम्नलिखित में से किस विषय का ज्ञान था? प्राचीन पाषाण युग में, ध्यान दीजिएगा, प्राचीन पाषाण युग में के निवासियों को किस विषय का ज्ञान था? चित्रांकन का, कृषि कार्य का, शिकार का, पशुपालन का। प्राचीन काल की बात करें तो इसका सबसे अच्छा ज्ञान होगा शिकार का। शिकार का ज्ञान प्राचीन पाषाण युग के लोगों को था और चित्रांकन का ज्ञान तो काफी बाद में होता है और कृषि कार्य तो नवपाषाण काल और मध्य पाषाण काल के अंतिम दौर में शुरू होता है। पशुपालन, पशुपालन का काफी बाद में, लेकिन सबसे पहले अगर बात करें तो सबसे पहले मनुष्य शिकारी की भूमिका में था, फिर खाद्य संग्राहक की भूमिका में आ गया और फिर उसके बाद पशुपालन, फिर खेती करना, ये सब क्रिया, ये सब कार्य विधियां, ये, ये एक्टिविटीज करने लगा था। तो हमें शिकार इसमें करेक्ट ऑप्शन लग रहा है। ओके, अब देखते हैं इसका अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा, निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाण कालीन पूरा स्थल राख के टीले के लिए नहीं जाना जाता है? राख के टीले के लिए नहीं जाना जाता। याद रखिएगा, प्रश्न को किस तरीके से बनाया जाता है आप इसमें देख करके समझ समझ जाएंगे कि कितने महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगर थोड़ी सी भी आप लापरवाही करेंगे तो ये प्रश्न का उत्तर गलत कर जाएंगे। तो इसमें लिखा गया है कौन सा नवपाषाणकालीन पूरा स्थल राख के टीले के लिए नहीं जाना जाता है। अर्थात तीन ऐसे स्थल हैं जो राख के टीले के लिए जाने जाते हैं और एक स्थल है राख के टीले के लिए नहीं जाना जाता है। तो इसका सही उत्तर होगा, इसका सही उत्तर होगा बुर्ज होम। सही उत्तर क्या होगा? बुर्ज होम। बुर्ज होम राख के टीले के लिए नहीं जाना जाता है, यह गर्तवास के लिए जाना जाता है। किसके लिए जाना जाता है? गर्तवास के लिए जाना जाता है। उतनूर, पलवाय और कुपगल ये तीनों राख के टीले के लिए जाने जाते हैं। राख के टीले, इन तीनों स्थलों से राख के टीले मिलते हैं, राख के टीले। ध्यान दीजिएगा, उतनूर, पलवाय और कुपगल ये राख के टीले के लिए जाने जाते हैं, बुर्ज होम गर्तवास के लिए जाने जाते हैं। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें सूचियां बनाई गई हैं, ठीक है। इसमें सूची नंबर वन इसमें बताई गई है मध्य पाषाण कालीन स्थल और आ, कुछ मध्य पाषाण कालीन स्थल है। ये मध्य पाषाण कालीन स्थलों को अगर देखें तो इसमें कौन कौन से स्थल किस किस स्थान से प्राप्त हुए हैं, इसमें देखिएगा। आपको बता दें बिरभानपुर, बिरभानपुर ये मिलता है आपको पश्चिम बंगाल में। कहां पर मिलेगा? पश्चिम बंगाल में मिलेगा। ओके, और पश्चिम बंगाल में मिलेगा। और फिर उसके बाद आपको सराय नाहर राय कहाँ मिलेगा? उत्तर प्रदेश में मिलेगा। पैसरा, पैसरा कहाँ मिलेगा? ये बिहार में मिलेगा। पैसरा कहाँ मिलेगा? बिहार में मिलेगा। और एक स्थल है लोटेश्वर, ये आपको मिलेगा गुजरात में। कहाँ मिलेगा? गुजरात में। अब देखिएगा नंबर वन बिरभानपुर, बिरभानपुर किधर है? बिरभानपुर कहाँ पर मिल रहा है? पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में देखते हैं, ठीक, ये है पश्चिम बंगाल, ठीक।
तो ए का संबंध किससे है? ए का संबंध फोर से। ए का संबंध किससे है? फोर से। बी फिर उसके बाद है इसमें लोटेश्वर। लोट, लोटेश्वर। लोटेश्वर कहाँ मिलता है? लोटेश्वर गुजरात में मिलता है। गुजरात किस नंबर पर है? गुजरात इसमें सेकंड नंबर पर है। ओके, फिर उसके बाद आता है तीसरा सी। सी है पैसरा। पैसरा किस पे है? पैसरा बिहार में है, तो ये नंबर वन पर है। और फिर उसके बाद फिर उसके बाद है डी। डी डी है सराय नाहर राय। सराय नाहर राय किस नंबर पर है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश है तीसरे नंबर पर। किधर? तीसरे नंबर पर। तो हमारा सही उत्तर होगा four two one three, four two one three, four two one three, four two one three नहीं, ये वाला डी ऑप्शन होगा, four two one three, four two one three, yes option D सही होगा। ओके, इसका सही ऑप्शन क्या होगा? Four two one three. फिर से देख लीजिए इसको, बीरभानपुर कहां पर है? पश्चिम बंगाल में। और लोटेश्वर कहां पर है? गुजरात में। पैसरा कहां पर है? बिहार में। सराय नाहर राय कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। अब इसको जब मिलाएंगे तो इसका सही ऑप्शन बने जाएगा four two one three, option D हमारा सही माना जाएगा। ओके, अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारतीय उपमहाद्वीप में आखेट एवं भोजन संग्रह की अवस्था से पशुपालन एवं कृषि की अवस्था में परिवर्तन के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ध्यान दीजिएगा, भारतीय उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में भोजन संग्रह की आखेट एवं भोजन संग्रह की अवस्था से पशुपालन एवं कृषि की अवस्था में आ गए, यानी कि आ, काफी ज्यादा मानव में सुधार हुआ। तो अभी शिकारी और आखेट की भूमिका में थे, अब उसके बाद वह कृषि की भूमिका में आ गए। तो इसका साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होता है? ऑप्शन ए है अंजीरा से, ऑप्शन बी दम्ब सदात से, ऑप्शन सी किले गुल मोहम्मद से, ऑप्शन डी मेहरगढ़ से। तो इसका साक्ष्य, इसका सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर होगा मेहरगढ़ से। क्या होगा? मेहरगढ़। मेहरगढ़ से यह साक्ष्य प्राप्त हुआ है कि मनुष्य आखेट और भोजन संग्रह से धीरे धीरे अब वह एक नियमित जीवन बिताने के लिए अस्थायी निवास बना रहा है और कृषि, पशुपालन ये सब गतिविधियों में शामिल हो रहा है। तो इसके साक्ष्य हमें कहाँ से मिलते हैं? मेहरगढ़ से। ठीक है, प्राचीनतम साक्ष्य हमें मेहरगढ़ से मिलते हैं कि मनुष्य अब अस्थायी जीवन बिता रहा है। ये हमारे आज के सीरीज का सेट थ्री का ये आ, अंतिम प्रश्न था। अब हम अगला प्रश्न लेकर, अगला सीरीज लेकर के आएंगे सेट फोर, उसमें हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। ओके, आप इस, इस तरह के महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप वेबसाइट yctpublication.com और यूट्यूब में यूट्यूब में देखेंगे तो आपको YCT book official channel पर मिल जाएगा। प्ले स्टोर से YCT exam preparation app, जहां पर इस प्रकार के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक सीरीज मिलेगी और आप अपने से सॉल्व भी कर सकते हैं, जिससे कि आपको कहीं और बुक में ना हो और बुक में ढूंढना ना पड़े। एक बुक में एक ही जगह पर इस प्ले स्टोर से आपको बुक्स भी मिल जाएंगी और प्रश्नों की एक श्रृंखला भी मिल जाएगी। टॉपिक वाइज आप अपने हिसाब से चूज भी कर सकते हैं कि कौन से टॉपिक के प्रश्न हमें करने हैं, हल करने हैं, पढ़ने हैं, उसको सॉल्व करने हैं। तो इस तरीके से आप उसको विजिट करके आप इसका लाभ ले सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। और अगर कंटिन्यू अपनी तैयारी को मजबूत बनाएंगे तो इससे आपको एग्जाम में बेनिफिट मिलेगा। होता क्या है कि एक तरफ हम स्लो प्रोसेस में पढ़ते हैं और एक तरफ पढ़ते जाते हैं, दूसरी तरफ भूलते जाते हैं। अगर हमें तैयारी करनी है तो एक युद्ध स्तर पर आप जुड़ जाइए और पूरी की पूरी सीरीज को खत्म कर दीजिए, तब आपको लगेगा कि हमने काफी इसमें से हमारा कितनी तैयारी हो चुकी है, कितनी तैयारी अभी बाकी है। और क्योंकि हम टॉपिक वाइज क्लासीफाइड करके पढ़ेंगे तो जो एग्जाम्स में हमें प्रॉब्लम्स होती है, क्योंकि एग्जाम्स में मिसलेनियस आता है और टॉपिक वाइज पढ़ने से क्या होती है, हमारी एक अच्छी समझ विकसित होती है, अंडरस्टैंडिंग होती है। तो इससे, इस अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए हम क्या, हम आपको सजेशन देंगे कि आप यूट्यूब पर बने रहिए, मेरे साथ बने रहिए और आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और आप बताइए कि ये वीडियो कैसा लगा और कहीं डाउट है या कहीं कोई भी प्रकार की आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और उसका उत्तर आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, तो आज के आज के लिए बस इतना ही देखते हैं, फिर इसके बाद अगला सेट फोर में देखेंगे। इसके बाद के तीस प्रश्नों के सुपर थर्टी प्रश्नों की एक लंबी श्रृंखला चलेगी। ठीक है, तो इसके बाद मैं टॉपिक वाइज आपको पूरे के पूरे प्रश्नों को हल कराता रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद और आप मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.